सावन सोमवार आने ही वाले हैं और आज मैं लाई हूँ आपके लिए व्रत की ऐसी रेसिपी, साबूदाने की ऐसी रेसिपी। यहाँ पे आपको ना तो साबूदाने को भिगोना है, ना तो घंटों इसका इंतज़ार करना है। तुरंत बनाइए और इसे स्टोर करके रख सकते हो, तीन दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो ये वीडियो प्लीज़ पूरा देखिए, नहीं तो आपको रेसिपी समझ नहीं आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप के करीब साबूदाना। ये वाली रेसिपी के लिए आप कोई भी साबूदाने का यूज़ कर सकते हो, बड़ा या छोटा। तो यहाँ पे हमें ना तो भिगोना है और ना ही इसे हमें रोस्ट करना है, आपको ऐसे ही साबूदाने को यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्राइंडिंग जार, उसमें मैं ऐड करूँगी एक कप साबूदाना और इसे आपको अच्छी तरीके से पीस लेना है, जैसे ही हम आटा पीसते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, चावल का जैसे आटा होता है वैसे ही आपको साबूदाने को ऐसे पीस लेना है। तो चलिए इसे मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो इतना ही आपको करना है। आप चाहे तो साबूदाने का पाउडर बना के भी रख सकते हो। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी पीनट को थोड़ा सा रोस्ट करके छिलका उतार के आपको ऐड करना है वन फोर्थ कप के करीब। एक चम्मच यहाँ पे मैंने अदरक को ऐड किया है थोड़ा सा ग्रेट करके। मसाला आप जो व्रत में खाते हो वही आप ऐड कर सकते हो। ग्रीन चिली एक टेबल स्पून में यूज़ करूँगी बड़ा वाला। और आलू यहाँ पे आपको उबाल के लेना है, दो से तीन आलू आपको यहाँ पे लेना है। चलिए इन्हें मैं पील कर लेती हूँ। तो ये देखिए फिर आलू को मैं पील कर लूँगी और ऐसे ही आपको क्रश कर लेना है। एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो चलिए क्रश कर लेते हैं हम यहाँ पर। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक चम्मच जीरा, साबुत जीरा। अगर आप व्रत में नहीं खाते तो यहाँ पे स्किप कर सकते हो। और ये व्रत का नमक है, सेंधा नमक, उसे आपको ऐड करना है। और यहाँ पे जो मैंने आलू को क्रश किया है उसे ऐड करना है। तो चलिए सारे आलू को मैं ऐड कर लेती हूँ और इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए ऐसे आपको मिक्स कर लेना है। अगर मिक्सचर थोड़ा सा ड्राई लगे तो आप थोड़ा सा आलू और ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड, और थोड़ा सा अगर लूज़ हो जाए तो यहाँ पे आप साबूदाने का जो आपने पाउडर बनाया था उसे आप ऐड कर सकते हो। ऐसे ही आपको फैला लेना है चारों तरफ। तो चलिए फ्रेंड, ऐसे ही मैं फैला लेती हूँ। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊँगी मैं, कैसे आप इसे आसानी से फैला सकते हो। ये देखिए ग्लास की सहायता से आपको चारों तरफ ऐसे ही फैला देना है।
ऐसे आपको रख देना है फ्रीज़र में एक से दो घंटे के लिए। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम स्क्वायर में इसे कट कर लेते हैं, ताकि जब सेट हो जाए तो स्क्वायर अच्छी तरीके से नज़र आने लगे और आराम से निकल जाए। तो चलिए ऐसे ही मैं स्क्वायर में कट कर लेती हूँ। आप चाहे तो छोटे या बड़े पीसेस यहाँ पे कर सकते हो, उसे कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए इसे रख देती हूँ सेट होने के लिए एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में। आप फ्रिज में या डीप फ्रिज में भी रख सकते हो। तो चलिए मिलते हैं एक से दो घंटे बाद। तो ये देखिए फ्रेंड, अच्छी तरीके से सेट हो चुका है और इसे आराम से आपको रिमूव कर लेना है ऐसे ही। ये देखिए कितनी आराम से यहाँ पे रिमूव भी हो जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। आपको ऐसे ही रिमूव कर लेना है सारे पीसेस को। इन केस आपके केस में थोड़ा सा यहाँ पे लिक्विड हो जाए बैटर तो इसे थोड़ी देर के लिए आप और रख सकते हो फ्रिज में सेट होने के लिए। तो चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे आप जो ऑयल खाते हो व्रत में उसे आपको यहाँ पे ऐड करना है। ऐसे आपको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। यहाँ पे मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, इसे अलट पलट करके आपको अच्छी तरीके से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए आप पीसेस को अच्छी तरीके से एक बॉक्स में भर के ऐसे ही रख सकते हो फ्रिज में। जब आपको खाना चाहे आप इसे सिर्फ निकालो और फ्राई करो और खा लो। प्लीज़ आप मेरी वीडियोस तो देख लेते हो पर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है और एक लाइक बहुत ही मुझे अच्छा लगता है, इससे मोटिवेशन मिलती है और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके लिए लाने के लिए। और प्लीज़ वीडियो को बीच में स्किप ना करें क्योंकि आपको रेसिपी अच्छी तरीके से समझ नहीं आएगी। तो चलिए सेकंड बैच भी मैं ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। ये वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए मैं मिलती हूँ ऐसे ही आपसे अगले वीडियो में।